हेलो दोस्तों, आइए बनाते हैं एक ही स्टेप में आलू और मटर की रसेदार सब्ज़ी। बिना प्याज के ये सब्ज़ी बन रही है। आप इसे बनाएँ और देखें कि ये तरीका कितना आसान है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। चलिए बनाते हैं एक ऐसी सब्ज़ी जो नौसिखवा भी बना ले। जी हाँ यानी जो कुछ नहीं सीखा हो, वो भी बना सकता है। बहुत ही आसान है। दो मैंने यहाँ पर टमाटर काटा है, थोड़ी सी धनिया की पत्ती है और हल्दी है, चौथाई टी स्पून चौथाई टी स्पून मिर्च है, एक टी स्पून धनिया पाउडर है, एक टी स्पून भरकर लहसुन अदरक का पेस्ट है, स्वाद के अनुसार नमक है और यहाँ पर तोड़ी हुई मिर्च है। अगर आपको कोई मसाला पसंद हो या आपके यहाँ कोई ख़ास मसाला चलता हो तो वो भी इस पर डाल ले। बिना झंझट के, झंझट फ्री ये रेसिपी है। मेरे साथ बने रहें, मसाले को फॉलो करें, स्टेप्स को फॉलो करें। एक बड़ी सी कढ़ाई या पैन चढ़ा लें और उसमें तेल डालें। आप इसमें कम तेल भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने लगभग तीन से साढ़े तीन टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल डाला है। आप अपने पसंद का कोई सा भी कुकिंग ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। तो तेल गरम हो चुका है। यहाँ पर हम डालेंगे एक टीस्पून भरकर पाँच फोड़न। अब इसमें कलर आ चुका है तो हमने जो सारे मसाले की और टमाटर की तैयारी की है, वो इसमें डाल देना है। बिना टेंशन के बहुत आराम से। अब यहीं पर हम सब्जियों को डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर लगभग हाफ़ के जी छोटे टुकड़े में कटा हुआ आलू डाला है। अब यहीं पे लगभग तीन चार टेबल स्पून हम मटर डालेंगे। आप आलू और मटर का रेशियो अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। फ्लेम को मैंने धीमा रखा हुआ है। ये सब्ज़ी बहुत ही रसेदार, बहुत ही सॉफ्ट सी तैयार होने वाली है और आप देख सकते हैं कि सब्जियों से पानी निकल रहा है। यहाँ पर मैंने फ्लेम को तेज़ किया है और एक दो मिनट तक मैं इसे तेज़ फ्लेम पर रखने वाली हूँ। और ये बीच में जो लहसुन अदरक की पेस्ट हमने डाला था, वो अपने सारे जूसेस रिलीज़ कर रहा है, साथ ही सारी सब्जियों के भी पानी निकल रहे हैं। पाँच फोड़न की बहुत अच्छी सी स्मेल आ रही है और ये सारे टमाटर और गो, मटर, आलू सब इसी में गल जाने वाले हैं।
इसमें भूनो, लगातार भूनो, पानी डालो, फ्लेम को तेज़ करो, कभी कम करो, ये सारे बिल्कुल झंझट ही नहीं है। और ये फ़र्स्ट टाइम जो पका रहे हैं उनके लिए ये रेसिपी बहुत ही आसान है। एक से दो मिनट तक मैंने इसे तेज़ फ्लेम पर रखा हुआ है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप पानी। अब इसमें बॉयल आ जाने देना है। अब इसमें बॉयल आ चुका है तो फ्लेम को करते हैं बिल्कुल स्लो और इस पर एक ढक्कन लगा देना है और इसे तब तक पकाना है जब तक कि ये अच्छी तरह से गल ना जाए। दस मिनट के बाद मैंने ढक्कन खोला है और आप देख सकते हैं कि अभी इसमें कुछ करी और तरी बची हुई है। तो इस तरह से छुरी से देखते हैं, आलू गल गया है, बहुत अच्छी तरह से तो नहीं गला है। तो अभी इसको पाँच मिनट हम और पकने देते हैं। थोड़ा सा पानी इसमें एक चौथाई कप और डाल देना है और फिर से ढककर गला लेना है। तो अब फिर से मैंने पाँच मिनट के बाद इसे खोला है और अब टोटल टाइम पंद्रह मिनट हो चुका है। तो अब फिर से देखते हैं, चेक करते हैं इसे। देखिए, ये बिल्कुल मक्खन की तरह गल चुका है और आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं। तो यहाँ पर अब हम इसमें कुछ चीज़ें डालने वाले हैं। तो थोड़ी सी धनिया की पत्ती ऊपर से डाल लें खुशबू के लिए। और ये है हमारा होममेड किचन किंग। इसकी दो चुटकी मैं अपने खाने के ऊपर डालने वाली हूँ, इस सब्ज़ी के ऊपर। आप चाहें तो यहाँ पर दो चुटकी गरम मसाला भी डाल सकते हैं। चलिए, और अब फाइनली ये तैयार हो चुका है। आपने देखा ये कितना आसान है इसे पकाना। इसे सादी चपाती के साथ डिनर या लंच में लें, इसको बॉयल्ड राइस के साथ लें या पुलाव के साथ साइड डिश के तौर पर इसे सर्व करें। बेहतरीन सब्ज़ी, बेहतरीन टेक्सचर और लाजवाब मज़ा। क्या इतनी आसानी से आपने कभी सब्ज़ी बनाया है? तो इसे बनाएँ, खाएँ और खिलाएँ। और अगर पसंद आए तो हमें लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं फिर किसी ऐसी ही लाजवाब सी रेसिपी पर। Thank you for watching my video.